कि इजिक अब दोस्तों स्वागा थे आपका एक नए जीटे फाइव के एपिसोड में जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया ही था कि अगला एपिसोड में मिलिटरी बेस पर ही करूंगा और इस एपिसोड में हम मिलिटरी बेस ही जाएंगे सो चलते हैं सो आज हम अपनी गाड़ी पे निया आज आप अपनी बाइक पर जाएंगे यहां से मिलिटरी बेस काफी दूर है अज दीक तो एंट टाइम तो ऐसे लगेगा आज हाँ बाकी है मेर को बताते रहा करो कि आप एपिसोड किस पर जाते हो यह जीटे फाइव के कि मेरे करके पताते हो करो कि मैं कभी आपकी फसंद पता चले कि जीटे फाइव किस चीज डाला करउगा अब बाकि अभी ऐसा भी निया कि अब मैं सर्फ जीटेए फाइव की वीडियो डाला करूंगा बीच बीच में मैं दूसरी वीडियो भी एड़ करता रहूंगा है कि गुकिंग जैसे को यह वह मेरे को अच्छा सा टोपिक लगेगा तो मैं उस पे एक वीडियो बनाई अब बस शेयर के एंडिंग पाइंट ही आ गया उसके बाद थोड़े पहाड़ से शुरू हो जाएंगे अब बाकि इस वीडियो का भी सेकंड पार्ट आएगा जैसे मांट चिलियार्ड वाली वीडियो का आया था आप उसके लिए भी जरूर इंतजार करना और यार मैं कीज़ और सोच रहा था जब मैं में मिलिटरी बेस से बापिस आओंगा लो सेंटोस में तो मैं सोच रहा था कि जो में यह बाइक है फ्रेंकलिन की इसको अपग्रेड कर वालू थोड़ा थोड़ा बुलेड जैसे बन वालूंगा इसको काफी अच्छी लगेग अब यह थोड़ी गंदी सी लग रही है पीजा बोई सा लग रहा जो पीजा डिलिवरी करने जाता है वैसा लग रहा अभी तो सुब बस शेयर का भी एंडिंग पॉइंट ही आ गया है शेयर खत्मी हो गया इसके बाद पहाड़ियां शुरू हैंगी उन पहाड़ियों के दूसरी साइड ही मिलिट्री बेस है मिलिट्री बेस अब शेयर से बाहर तो आगी है अब थोड़ी बाइक बगाएंगे शेयर में तो एक एक मिनट के बाद भी किया थोड़ी से रेस दो तब ही एक ब्रेक मारनी पड़ जाती है तो यहां पर तो अभी थोड़ी खुली रोड मिलेगी खाली मिलेगी और थोड़ी बगाने के भी मज़े आएंगे तर यहां से तो अब हम जल्दी पहुंचें कि ज्यादा टाइम तो लगेगा नि खुली रोड हैंगे बागी इदर के एरिया भी बड़ी हरा भरा सा लगता है शेयर में तो ऐसे पोल्यूशन सा वजरें होते हैं कि वह देखो सामनी माउंट चिली आड़ा जिस पर मैंने पिछला पार्ट बनाया था और अब व्यू देख भाई उदर का थोड़ा रोक की दिखाता हूं क्या बहुत है भाई बहुत अच्छा व्यू आ रहा है यहां से लो सैंटोस का यह सबसे बड़ा पहाड़ है माउंट चिली आड़े लो सैंटोस का माउंट एवरेस्ट भी कह सकते वाप यहां से अब देखो सामने मिलिटरी बेस है सामने बिल्कुल अपने वहां पर जाना थोड़ा ही दूर रहागी आप तो जल्दी पहुंजेंगे बाकी यार यह बहुत अच्छा सेरी है हरा भरासा काफी अच्छा लगता है इदर आके शैर में तो भाई भीड़ बड़क कहीं होता है इदर ही मिलती है खुली हवा हमारे लेफ्ट में है मिलिटरी बेस यहां से थोड़ा थोड़ा दिख भी रहे है जो यह आ गया है मारा मिलिटरी बेस का अंट्री गेट यहां से मिलिटरी बेस शुरू होता है अगर नहीं वैसे शुरू तो वैसे वहां से होएगा लेकिन हमारा तो इदर से शुरू हो जाता है कि अब यह पता नहीं को लेंगे भी के नहीं शयाद नहीं खोलते देखते हैं कि खोलते हैं कर नहीं नहीं खोलते खोल दो भाई नहीं खोलतो तोड़ना ही पड़ेगा यह हैं हमारा मिलिटरी बेस बाकी आपको आगे जाके दिखाएंगे यहां पर टैंक टों कुई काफी मिल जाते हैं काफी काफी मात्रा आएं देख तो वह देखो सामनी जा रहे तुम तो खोल दो यार यह में को अच्छे लग रहे हैं खोल देंगी हां खोल दिया तारीफ सुनते ही रंग बदल भी यह आमारा मिलिटरी बेस यह देखो आई आर्मी के लगते हैं परेड़ परेड़ कर रहे हैं कोई अभी एक लाइन में चल रहे हैं इदर जहाज जो हुज भी काफी खड़े हैं यह रहे दो तीन बंदे वाँ भाई काफी बड़ा हैं यह देखो पपजी में भी सेम ऐसी होती हैं काफी बड़ा है जैट भी आपको दिखाऊंगा में अधर जैट भी आएंगे काफी पड़े कि वह में यह मैं यह में पुलक ता सामने जो बड़ा सा उनका Palineu 50 लगता गण कर तुछ आ अधि अभी एक बारी में अपनी वार है पार्किंग में लगा एंदेर पीछे के आil पार्किन यहां पर में जाएंगे यह रामा इनका है दोफिस यहां पर भी जाएंगे यहां पर पार्किंग है कि अहां है इधर लगा देते हैं अपनी बाइक बाइक कर दिया पार्क इधर से इठालों का कल आज तो शाम होगी है आज की लिए बस इतना ही मिलता हूँ मैं आपको अगले पार्ट में मिलिटरी पेस के अगले पार्ट में तब तक टाटा बाइबाई